Hello guys, welcome to my full course of my HTML। बात करेंगे यहाँ पे HTML पे, और गाइस मैं ये गारंटी के साथ बता रहा हूँ कि अगर आपने मेरा ये full course और playlist देखा तो डेफिनेटली आप HTML के स्टैटिक पेजेस बनाना आराम से खुद से और क्रिएटिव वे से सीख जाओगे। ओके गाइस, और अगर मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो पूरा playlist जरूर देखना। गाइस अगर आप लोग ऐसे एब्सोल्यूट बिगिनर्स गाइड ढूंढ रहे हो HTML के, या फिर html basics ढूंढ रहे हो ब्लॉगर्स के, या HTML basics for the coding newbie, या मोबाइल ऐप डेवलपमेंट करना चाहते हो HTML5 से, तो आप एकदम सही जगह पे आओ, क्योंकि मैं इस playlist और इस वीडियो से मैं सारा चीज़ डिस्क्राइब करूंगा और कोशिश करूंगा कि जो जो चीज़ आप ढूंढ रहे हो वो सारा चीज़ मैं इस वीडियो में बता सकूँ। सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना guys. Okay, let's get started now. So सबसे पहले मैं बात करूंगा कुछ benefits and limitations of HTML के। ओके, सो बेनिफिट्स ये है कि HTML मेरा बहुत ही सिंप्लिसिटी है, बहुत ही सिंपल पावरफुल लैंग्वेज है और कोई भी इंसान इसे आसानी से सीख सकता है और क्रिएट कर सकता है वेब पेजेस को। और दूसरी बात ये है कि ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, चाहे आप मैक यूज़ कर रहे हो या फिर कोई और ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ कर रहे हो लाइक विंडोज़ यूज़ कर रहे हो, या इनफैक्ट आप अपने मोबाइल के एंड्रॉयड यूज़ कर रहे हो, तो सारे चीज़ पे ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, सारे चीज़ पे ये आसानी से रन कर सकता है। थर्ड पॉइंट ये है कि ये ईजिली नेविगेट हो सकता है। सो हमारे जो भी वेब पेजेस है वो हम उसे ईजिली लिंक कर सकते हैं through the use of hyperlinks, and it can provide easy navigation between different documents. Different documents के थ्रू हम ईजिली नेविगेट कर सकते हैं। And the fourth part is that it makes our web pages attractive because it allows graphics. हम यहाँ पे ग्राफिक्स डाल सकते हैं, एनिमेशंस डाल सकते हैं, ऑडियोज डाल सकते हैं, वीडियोस डाल सकते हैं, इमेजेस डाल सकते हैं। सो हमारा जो कंटेंट है वो हम बहुत ही क्रिएटिव वे से इसे कर सकते हैं in with the use of only HTML। Okay guys, अब बात करूंगा मैं कुछ लिमिटेशंस के बारे में, चलते हैं। So the limitations are there is that ये कोई प्रोग्रामिंग कैपेबिलिटी नहीं देती है, ये सिर्फ और सिर्फ अपना वेब पेजेस बनाने के लिए यूज में आती है HTML। आप यहाँ पे कोई प्रोग्रामिंग स्किल्स नहीं डेवलप कर पाओगे with the help of HTML। HTML सिर्फ और सिर्फ स्टैटिक वेब पेजेस बनाने के यूज में आती है। अगर आप CSS and javascript नहीं यूज करते हो तो आपका जो पेज होगा वो सिर्फ और सिर्फ एक स्टैटिक पेज होगा, वो डायनेमिक नहीं बन पाएगी या थोड़ा क्रिएटिव ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं लगेगी अगर सिर्फ और सिर्फ HTML बनाओगे। And the third thing is that it has a fixed tag set. आप अपने टैग्स को ज़्यादा कस्टमाइज नहीं कर सकते हो या ज़्यादा चेंजेस नहीं ला सकते हो, क्योंकि वो प्रीडिफाइंड टैग्स होते हैं हमारे पास और बहुत ही इम्पॉसिबल है ये अपना HTML tags को एक्सटेंड करने। I can tell you that it is not a reusable, आप बार बार रीयूज नहीं कर सकते हो अपने टैग्स को। ओके, सो गाइज अब बात करूंगा मैं इसके स्ट्रक्चर के बारे में। So this is my structure. आप पहले देख सकते हो कि लेफ्ट हैंड साइड पे मेरा एक स्ट्रक्चर है जो मेरा सिंपल सा एक स्ट्रक्चर है, और right hand side number 2 there is an another structure. तो बात करेंगे दोनों स्ट्रक्चर्स के बारे में। सबसे पहले बात करूंगा मैं लेफ्ट हैंड साइड पे जो स्ट्रक्चर है, आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है doc type HTML। So what does this mean? Doc type HTML is just a version of your HTML। So ये बताता है कि आप कौन सा वर्जन यूज कर रहे हो। सो डॉक टाइप HTML से आप रिजेंबल कर रहे हो कि आप HTML5 version use कर रहे हो। फिर उसके बाद बात करूंगा मैं HTML tags के बारे में। सर मैं अभी यहाँ पे बात नहीं करूंगा, ओपनिंग एंड क्लोजिंग टैग्स के बारे में नहीं बात करूंगा, मैं सिर्फ जनरल स्केलेटन जो हमारा HTML document का स्केलेटन होता है उसके बारे में बात कर रहा हूँ। So this HTML is the root element of the document. So हमारा जो एक पेड़ में जैसे हमारा एक रूट होता है, फिर उस रूट से ब्रांचेस आती है, फिर ब्रांचेस से फिर लीव्स होते हैं, फिर फ्रूट्स होते हैं। So basically HTML tag is just a root of your HTML document. ये हमारे बताती है, ये हमें ये सिग्निफाई करती है कि हमारा जो डॉक्यूमेंट है वो HTML document है, या इसके अंदर इन दोनों टैग्स के अंदर जो भी हम एलिमेंट डालेंगे वो वर्क करेगा as our HTML element. So this is the root element of our HTML। उसके बाद मैं बात करूंगा हेड टैग के बारे में। Head tag is nothing, it stores the information about the web page. कौन सा लैंग्वेज पे लिखा हुआ है, कौन ऑथर है, क्या क्या पेजेस लिंक है आपके इस वेब पेज में, या फिर आपका पेज का टाइटल क्या है, तो सारा जो इंफॉर्मेशन होता है एक वेब पेज के बारे में वो सारा चीज हम डिस्कस करेंगे और डालेंगे हम अपना हेड टैग्स के अंदर में। सो अब बात करूंगा मैं बॉडी टैग के बारे में, where we place our content. So whatever we want to show to the user और टू अदर्स, जो भी हम दिखाना चाहते हैं या विजुअलाइज कराना चाहते हैं अपने वेब पेज में, जो कंटेंट हम चाहते हैं कि यूजर्स हमें देखे, यूजर्स हमारे कंटेंट देखे, वो सारे चीज हम डालते हैं अपने बॉडी टैग्स में। Just like images, text, paragraphs, headings, buttons, tables, और फिर आप बात कर सकते हो कुछ बटन्स, या फिर आप बात कर सकते हो कुछ गैलरीज, या कोई अपना इंस्टाग्राम लिंक या फेसबुक का लिंक। सो जो भी हाइपर लिंक्स है वो सारे हम डाल सकते हैं अपने बॉडी टैग के अंदर में। अब मैं बात करूंगा राइट हैंड साइड पे जो है हमारा एक स्ट्रक्चर है या स्केलेटन है, स्ट्रक्चर ऑफ the HTML। यहाँ पे कुछ चेंजेस आपको दिखेगी, just like the navigation, just like the side bar and the footer. ये ज़्यादा डिफरेंस कुछ है नहीं इसमें, बस नेविगेशन में जैसे हम अपना मेनू बार होता है, नैव बार होता है यहाँ पे, जहाँ पे हम अपना क्रिएट कर सकते हैं अपना मेनू, अपना कॉन्टैक्ट डिटेल्स, या फिर कुछ ऐसे चीज़ हम डाल सकते हैं, वो हमारा बात करेंगे नेविगेशन बार पे। अब मैं बात करूंगा साइड बार में, आप अपना लेटेस्ट पोस्ट या कुछ इमेजेस या अपना कुछ सोशल मीडिया को अपलोड करना चाहते हो, वो सब हम सारे चीज़ कर सकते हैं साइड बार पे। And the footer is nothing but आप क्या चीज़ें यूज़ किए हो, या अपना कॉन्टैक्ट डिटेल्स देना चाहते हो, एड्रेस या अपना इंफॉर्मेशन देना चाहते हो खुद के बारे में, तो हम एक फुटर यूज़ करते हैं। सो गाइज अब मैं बात करूंगा HTML element. कोई भी एक HTML element लेता हूं मैं, just like there is the paragraph. So यहाँ पे आप देखना कि जो पहला टैग होता है हमारा वो होता है ओपनिंग टैग, एंड जो कंटेंट लिखने के बाद जो हम लोग बैकस्लैश देके एक टैग लगाते हैं वो हमारा होता है closing tag. So there is an another example, just like मैंने पी टैग ओपनिंग टैग के अंदर मैंने एक एट्रीब्यूट सेट किया है जिसका नाम है मेरा क्लास, और उस एट्रीब्यूट का एक पर्टिकुलर या कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यू होगी, जस्ट लाइक कुछ भी मैं नाम ले ले रहा हूँ, so that is my value. So अब मैं यहाँ पे यही बताना चाहता हूँ कि टैग्स क्या होते हैं, एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं और उसको कॉरस्पॉन्डिंग वैल्यूज क्या होती है, और हम अपना कंटेंट कहाँ पे प्लेस करते हैं बिटवीन the tags. सो आप बात करूंगा HTML tags के बारे में। सबसे पहले है हमारा HTML। So it declares web page to be written in the HTML। ये डिक्लेयर करता है कि हमारा HTML document है। फिर हम बात करेंगे हेड टैग के बारे में। सो ये डिलिमिट करता है कि हमारा पेज का हेड क्या है, हम उस पर क्या क्या कंटेंट्स रख रहे हैं, information about the web page यहाँ पे हम लोग कंटेन करते हैं। फिर title, it sets the title of your web page. Body पे हम जो चीज़ कंटेंट विजुअलाइज कराना चाहते हैं अपने यूज़र को या अदर्स को, तो वो सारे चीज़ जो कंटेंट होंगी वो हम अपने बॉडी टैग्स के अंदर डालेंगे। हमारा है H tags। H tags is just a heading. So अपना जो हेडर रहेगा या वेब पेज का हेडर रहेगा वो हमारा एच टैग से होंगे। फिर B tag is just a bold face. अपना जो टेक्स्ट फॉर्मेट रहेगा वो बोल्ड रहेगा, इटैलिक रहेगा। आई से हो जाएगा तो इटैलिक हो जाएगा, बी से करेंगे तो बोल्ड हो जाएंगे। सेंटर पे करना चाहते हो आप अपना पैराग्राफ को या कोई भी टेक्स्ट को या अपनी इमेज को, तो आप सेंटर टैग्स की यूज कर सकते हो। फिर बात करेंगे लिस्ट्स के बारे में। एक होती है अनऑर्डर्ड लिस्ट, एक होती है ऑर्डर्ड लिस्ट। So UL represents our unordered list and OL represents our ordered list. And LI tag से हम यूज करेंगे, जो भी हम लिस्ट्स के डेटा पास करेंगे वो हम LI के अंदर पास करेंगे। And BR is nothing, BR just gives a line break here. Okay, एक लाइन ब्रेक देती है, एक स्पेस देती है। So P is what, it starts a paragraph. P tag से हम अपना पैराग्राफ स्टार्ट कर सकते हैं। HR inserts an horizontal rule, एक हॉरिजॉन्टल रूल लाइन इंसर्ट कर देती है। इमेज से हम अपने वेब पेजेस में इमेज इंसर्ट कर सकते हैं। एंड ए टैग से हम अपने वेब पेजेस में हाइपर लिंक्स डिफाइन कर सकते हैं। So this is guys. Okay guys, यहाँ पे मेरी टैग्स खत्म होती है, लेकिन ये सारे टैग्स जो है मैं अपने नेक्स्ट वीडियो पे प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगा, तो ज़रूर मैंने नेक्स्ट वीडियो को देखना। एंड हाँ, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं ये पूरा प्लेलिस्ट वेब डेवलपमेंट का बनाने वाला हूँ। HTML, CSS, javascript, Node JS सारे चीज़ यहाँ डिस्कस करूँगा। बहुत मज़ा आने वाला है दोस्त। Thank you guys. Video पसंद आए तो एक ज़रूर लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। बाय।